आज का टॉपिक है standard 10th maths chapter number 3 pair of linear equation in two variable exercise 3.3 question number 1 का Sum No 3। तो लास्ट वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर 1 और 2 कंप्लीट कर दिए थे। आज क्वेश्चन नंबर 3 से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो देखो क्वेश्चन नंबर 3 में क्या करना है, अपने को दो इक्वेशंस दिए हैं। ये दो इक्वेशंस को हमको एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना है। हमको ये दोनों इक्वेशन को कैसे सॉल्व करना है, एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करने हैं। तो देखो पहला इक्वेशन क्या है हमारे पास, 3x minus 5y minus 4 equals to 0। अब एक बात आप लोग दिमाग में बैठा लो कि आप लोग कभी भी अगर एलिमिनेशन मेथड करोगे, आप लोग क्या करोगे बेटा, कभी भी एलिमिनेशन मेथड करोगे तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, x और y के जो टर्म्स है वो आपके लेफ्ट साइड होंगे और आपका जो कांस्टेंट टर्म है वो हमेशा कहाँ पे जाएगा, राइट साइड जाएगा। कहाँ पे जाएगा, राइट साइड। तो यहाँ पे इक्वेशन को पहले एडजस्ट करते हैं। तो देखो 3x minus 5y minus 4 ये साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस 4। तो 3x minus 5y equals to 4। तो कभी भी elimination method, specially elimination method के लिए मैं बता रहा हूँ, एलिमिनेशन मेथड करोगे तो x और y के टर्म एक साथ रहेंगे, कांस्टेंट टर्म इक्वल टू के वो साइड रहना चाहिए। तो ये हुआ हमारा पहला इक्वेशन। सेकंड देखो 9x equals to 2y plus 7। तो क्या ये भी स्टैंडर्ड फॉर्म में है? नहीं। ये मतलब यहाँ पे इसको सबसे पहले प्लस 2y को इस साइड लाएंगे तो प्लस 2y आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस। तो यहाँ पे भी क्या होगा, 9x minus 2y equals to 7, equation number 2। अब हम लोग ये दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। क्या करेंगे, ये दोनों इक्वेशन को हम लोग अब सॉल्व करेंगे। तो देखो पहला इक्वेशन है हमारे पास 3x minus 5y equals to 4, 9x minus 2y equals to 7। अब देखो 3 और 9। अब देखो अब यहाँ पे एज यूजुअल सबसे पहले हमको डिसाइड करने का कि हमको किसको एलिमिनेट करना है। तो इस बार हम लोग x को एलिमिनेट करेंगे। किसको एलिमिनेट करेंगे इस बार हम लोग, x को। अब देखो x को हम लोग किस तरीके से एलिमिनेट करेंगे, तो x का पहले टर्म का कोएफिशिएंट क्या है 3, दूसरे टर्म का है 9। तो क्या दोनों सेम है? नहीं। तो सबसे पहले दोनों के कोएफिशिएंट्स को हम लोग यहाँ पे सेम करेंगे। तो देखो 3 को मैं किससे मल्टीप्लाई करूँ कि आंसर मेरा 9 आवे, 3 से 3 3 से 9 होगा कि नहीं होगा, और 9 को किससे, 1 से। अब यहाँ पे हम लोग जो पहला इक्वेशन है पूरे इक्वेशन को हम 3 से मल्टीप्लाई करेंगे और सेकंड इक्वेशन को 1 से। अब जैसे ही 3 से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या होगा, 3 into 3x that will be 9x plus into minus minus 3 into 5 15y और 3 3 4 12। और वैसे ही 1 इंटू 9x तो 9x, 1 into 2 तो 2y और 1 7 7। तो चलो ये हमारा मल्टीप्लाई हो गया। अब यहाँ पे आपको एक और चीज का ध्यान देना है। देखो दोनों के कोएफिशिएंट्स तो सेम है, पहला 9x है, दूसरा भी 9x है, बट यहाँ पे एक और चीज आपको ध्यान देना, ध्यान क्या देना है, ये प्लस है ये प्लस है, तो क्या कभी दोनों सेम साइन वाले कट होते हैं? नहीं, दोनों यहाँ पे प्लस है तो दोनों कभी साथ में कट होंगे नहीं। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सेकंड जो नीचे वाला इक्वेशन है उसमें सबकी साइन चेंज, मतलब जैसे इसका फर्स्ट टर्म प्लस है तो इसको क्या कर देंगे माइनस, ये माइनस है तो ये क्या हो जाएगा प्लस, ये प्लस है तो माइनस। अब इसका कैंसलेशन करेंगे, +9 -9 कट। अब देखो जो हमने पहले दो सम करे थे उसमें ऑलरेडी अगर आप लोग ध्यान दो तो उसमें ऑलरेडी एक प्लस था माइनस था, इसके लिए डायरेक्टली कट हो गया। बट अगर कभी भी सेम साइन रहेगी ना दोनों की, तो हमको यहाँ पे हमेशा एक इक्वेशन की साइन चेंज करनी पड़ेगी, वरना एलिमिनेशन होगा नहीं। अब देखो -15 + 2, तो प्लस माइनस माइनस साइन बढ़ेगी तो क्या होगा -13y, 12 - 7 तो कितना बचेगा 5। अब जो 13 -13 यहाँ पे मल्टीप्लाई में वो कहाँ जाएगा नीचे, तो -5/13, तो ये y की वैल्यू आई। चलो y की वैल्यू मिली। अब हम लोग किसकी वैल्यू फाइंड करेंगे, x की। किसकी फाइंड करेंगे, x। तो as usual putting the value of y in equation 1। तो पहला इक्वेशन क्या है, 3x minus 5y equals to 4। तो 3x minus 5 into y की वैल्यू क्या है, -5/13 equals to 4। अब देखो इसको 3x तो एज it is, इसको मल्टीप्लाई करना है तो मल्टीप्लाई का सिंपल सा रूल, ऊपर का ऊपर नीचे का नीचे, और उसके पहले minus minus plus 3 5 25/13 equals to 4। अब सिंपली प्लस ये साइड आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस, तो 4 माइनस 25/13, LCM लेंगे तो कितना होगा 52 माइनस 25/13। So therefore 3x equals to 27/15। अब 3 जो मल्टीप्लाई में है वो कहाँ पे आएगा, नीचे डिवाइड में, 27/15 इंटू 3, 3 1 जा 3 9 जा, दोनों को 3 से कट करा, 3 3 जा 3 5 जा, therefore x is equal to 3/5। तो हमारा सॉल्यूशन सेट क्या आया, x, y। पहला है हमारे पास, सॉरी यहाँ पे 15 नहीं है 13 है, यहाँ पे ये 13 है तो 13 से मतलब 3x is equal to 27/13, तो x equal to 27/13 into 3, तो ये 1 और ये 9, तो for x equals to 9/13। तो हमारा सॉल्यूशन सेट x, y वो कितना है हमारे पास 9/13, -5/13, ये हमारा फाइनल आंसर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। तो देखो क्वेश्चन नंबर 4 में क्या दिया अपने को, x upon 2 plus y upon 3 equals to -1। तो सबसे पहले यहाँ पे जो डिनोमिनेटर है उसमें हम लोग सबसे पहले एलसीएम लेंगे। क्या करेंगे वहाँ पे, सबसे पहले एलसीएम लेकर इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लाएंगे। तो देखो 3 और 2 का एलसीएम क्या होता है 6, तो 3 2 को 3 से और 3 को 2 से, तो 3 into x 3x 2 2 ज़ा 4y upon 6 is equals to minus, so 3x plus 4y is equals to minus 6, correct। तो ये हमारा पहला इक्वेशन बना। वैसे यहाँ पे भी x के अपॉन में कुछ भी नहीं तो 1, तो 1 और 3 का एलसीएम क्या होगा 3, तो 3 को किससे करेगा, 1 को किससे करेंगे 3 से, और 3 को 1 से। 3 into x 3x 1 into y upon 3 equals to, so 3x minus y equals to 3 3 ज़ा 9। अब ये दोनों इक्वेशन को हम सॉल्व करेंगे। तो देखो पहला इक्वेशन है हमारे पास 3x plus 4y is equals to minus 6। दूसरा इक्वेशन है हमारे पास 3x minus y equals to 9। अब अगर आप लोग यहाँ पे ध्यान दो तो x के दोनों पहले टर्म का भी कोएफिशिएंट 3 है, सेकंड टर्म का भी कोएफिशिएंट 3 है, मतलब दोनों के कोएफिशिएंट सेम है, तो हम लोग यहाँ पे डायरेक्टली x को कट करेंगे। लेकिन फर्स्ट में भी ये प्लस 3 है और यहाँ पे भी प्लस है, तो प्लस प्लस कट होता नहीं है। तो इसके लिए क्या करेंगे, सेकंड इक्वेशन के जो नीचे वाला इक्वेशन उसमें सबकी साइन चेंज, मतलब ये प्लस के बदले क्या लेंगे माइनस, माइनस के बदले प्लस, प्लस के बदले माइनस, तो plus 3x minus 3x cut. अब जो बीच की साइन है उस साइन को भूल जाओ, आपको ऊपर की और नीचे की साइन को अब याद रखने का। तो 4 प्लस 1 तो कितना होगा 5y, minus 6 minus 9 तो माइनस 15, तो y equals to minus 15 by 5, therefore y equals to minus 3। तो चलो y की वैल्यू मिल गई माइनस 3। अब वैसे ही हम लोग किसकी वैल्यू फाइंड करेंगे, x की, किसकी करेंगे x। अब x की वैल्यू क्या होगी, देखो putting the value of x in equation, sorry putting the value of y in equation 1। तो देखो पहला इक्वेशन क्या है हमारे पास, 3x plus 4y is equals to minus 6। So 3x plus 4 into minus 3 equals to minus 6। So 3x plus into minus minus 4 3 are 12, अब माइनस 12 आएगा तो क्या हो जाएगा प्लस, तो माइनस 6 प्लस 12, तो 3x is equals to 6, for x equals to 6 by 3, तो for x equals to 2। So हमारा सॉल्यूशन सेट x comma y, हमारा सॉल्यूशन सेट क्या बना यहाँ पे -3 comma sorry 2 comma minus 3। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 1 कंप्लीट होता है।